नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे Caramelized paneer kheer. किसी भी स्पेशल ओकेशन में आप ये खीर बना सकते हो। ये बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट होता है। तो आइए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। तो खीर बनाने के लिए मैं यहाँ एक लीटर दूध को गैस में बिठा दिया। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई में रख के कॉन्स्टेंटली हिलाना है। दूध को थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे, जितना गाढ़ा होगा उतना ही खाने में अच्छा रहता। तो थोड़ा सा जैसे ही गाढ़ा हो जाए तब दो तेज़पत्ता ऐड कर दिया और वन टेबलस्पून किशमिश और वन टेबलस्पून काजू ऐड किया। फिर से थोड़ी देर हिलाएंगे। थोड़ी देर हिलाने के बाद गैस का फ्लेम एकदम धीमा कर देंगे और 10-15 मिनट के लिए दूध थोड़ा सा गाढ़ा होने के लिए छोड़ देंगे। 10-15 मिनट बाद दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब मैं खीर जो चावल से बनाऊंगी वो है गोविंदभोग राइस। तो मैंने यहाँ एक लीटर दूध में एक कप गोविंदभोग राइस को अच्छे से धो के रख दिए थे। वही चावल मैंने अभी दूध में ऐड कर दिया। गोविंदभोग राइस का जो फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया होता है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। वही चावल से ये खीर ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। अब क्या करना है, गैस का फ्लेम एकदम धीमा कर देंगे और स्पून को उठा लेंगे। कोई भी स्पून इस टाइम नहीं देंगे क्योंकि स्पून में चावल चिपक सकता है। तो कुछ देर बाद और, और भी पंद्रह मिनट बाद देखेंगे चावल अच्छे से पक गया कि नहीं। मैं थोड़ा सा दिखाती हूँ। देखिए, एक चावल लेके मैं दिखा रही हूँ, चावल अच्छे से पक गया है। तो आप चावल पकने के बाद इसको साइड में करेंगे और पनीर को फ्राई कर लेंगे। तो पनीर फ्राई करने के लिए मैं यहाँ एक पैन ले लिया। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम में रख के वन टीस्पून बटर ऐड किया। बटर जैसे ही थोड़ा सा मेल्ट हो जाए उसके बाद ही मैंने यहाँ 200 ग्राम पनीर को लेके लंबा लंबा पीसेस में कट के रखे, उसको अभी फ्राई कर लेंगे। पनीर को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, थोड़ी देर फ्राई करेंगे। थोड़ी देर ऊपर नीचे करते हुए पनीर को कुछ देर के लिए फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई करने से टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा कड़क हो जाएगा पनीर, इसलिए थोड़ा सा जैसे ही सेक जाए ऊपर नीचे अच्छा फ्लेवर आने लगा तभी पनीर फ्राई हो गया है। अब उसको अलग जगह उठा के रखेंगे। अब वही पैन में ही मैंने यहाँ चीनी को कैरमलाइज्ड करने के लिए एक कप ले लिया। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम में ही है और चीनी को कैरमलाइज्ड होने के लिए कॉन्स्टेंटली स्टेयर करना पड़ेगा। इस टाइम कॉन्स्टेंटली स्टेयर करना पड़ेगा, नहीं तो चीनी नीचे लग सकता है। इस टाइम गैस का फ्लेम मीडियम में रख के चीनी जब कैरमलाइज्ड हो जाए तब मैं यहाँ हाफ कप मिल्क पाउडर ले लिया। उसको नॉर्मल टेम्परेचर में रखा हुआ दूध से एक घोल बना के शुगर के ऊपर डाल देना है। अब अच्छे से दोनों को मिक्स करने के बाद ही खीर में मिलाएंगे। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है।
खीर में कैरमलाइज चीनी मिलाने के बाद अच्छे से ऊपर से नीचे तक बार बार मिलाते जाना है और दो तीन घंटा एकदम ठंडा होने के बाद ही इसको सर्व करना है। तब तक खीर जो है वो सेट हो जाएगा। तो देखिए दो तीन घंटा बाद खीर अच्छे से सेट हो गया है और कलर भी कितना सुंदर आया है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। आप भी इसी तरीके से एक बार बना के देखिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। किसी भी स्पेशल ओकेशन में या फेस्टिवल में आप ये खीर बनाइए, देखिएगा बहुत अच्छा लगता है। और मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।